बारश और कुछ अलाकों में बादल फटने के बाद बाड़ की स्थिती पैदा हो गई है वहें इलाके में बाड़ की वज़े से छोटे पुल भी बह गए हैं स्थानिय लोगों ने मांग की है कि नुकसान का आकलन करने के लिए शेतर में और टी में भेजी जाएं लोगों ने घरों के पास सुराक शातमक तडबन बनाने की मांग की है देखते ही आए रोड बन रही थी अंदर कॉंस्रेक्शन थी इस पर काम चल रहा था तो ये पानी का बाहूर बड़े तेज अंदाज में आया है ये रोड बन रही थी तो इसका भी ब़ोड़ बड़ा नुकसान हो गया है वही बारमुला में भी भारे बारिश हुई जिसके कारण कई पेड उखड़ गए और विभेन सडकों पर यातायात बाधित हो गया जलेके कई लाकों से बादल फटने की भी खबर है जिससे बार की स्थिती देखने को मिली है और कुलगा में बिजली गिरने से एक युवा की मौत हो गई जबकि इस हाथसे में एक अन्य घायल हो गया है जिसे इलाज के लिए अस्पताल में भड़ती कराया गया है मिरतक युवा की पैचान मुक्तार एहमद चोहान पुत्र मुहमद हुसेंद चोहान के रूप में हुई है जबकि घायल रफाकत एहमद चोहान को अस्पताल में भड़ती कराया गया बिजरी गिरने से एक बच्चे की पंदरा साल का है उसकी बड़किसमती से मौत हुई और एक बच्चा जखमी हुआ और उसमें कुछ मवेशी दो मवेशी भी इसमें उनकी भी मारे गए तो उसी वक्रत टुरंट डीसी साब की डिरेक्शन पे हमारी जो अजियार पीटी और हमारे जो कंसर अंडर मैजिस्टेट है यहां रंग डब बंगवार कुलगाम इलाके में आज सुबा सवेरे जो है आसमानी बिली गिर जाने से एक शक्स की मात हुई है जबकि एक शक्स जो है वो जखमी हो गया है महलू की शनाक बुख्तार अहमद चौहान के बतोर हुई है जबकि जखमी होने वाला रफाकत हमद साथ साला जो है उसको जल्दी मकामी हस्टाल में इलाज मौलजे के लिए दाखल किया गया है जला इंतिजामिया और पुलीस वाकिवारदार पे पहुंच गई है और वहां पे रेश्यो ऑपरेशन जारी है इस दोरान जला कुलगाम में सुबा सवेरे से ही मुसलसल बारिशों का सिल्सला जो है वो जारी है और ये सिल्सला अभी भी बदस्तूर जारी है और ऐसे में पेशन्ट गोई की गई है कि आज दिन बर बारिशू का इंकान है और ऐसे में जो उप्री पहारी अलाकों में रहाइश पजीर लोग हैं उनके लिए भी एडवाइजरी जो है वो जिलह इंतिजामिया ने जारी की है जोरिजवी नियूजटी नेटवर्क पात्कुल गाम और वटोगया एक चोड़ ब्रीक का बनिए